Hello अस्सलाम वालेकुम friend, welcome back to another vlog। और आज आप मेरे पीछे देख सकते हैं waterfall. ये हजीरा से 10 किलोमीटर करीब है, trarkhel ये जगह है। और यहाँ के नज़ारे आपको दिखाने के लिए बड़ी हम दूर से आए और ये तकरीबन rawalakot से जो है तकरीबन 60 किलोमीटर दूर पड़ता है। तो अगर आप खाईगिला से आएंगे तो वो आपको तकरीबन 50 किलोमीटर वो दूर पड़ेगा। तो आप नज़ारे चेक करें माशाल्लाह से, भाई क्या नज़ारे हैं यार। अभी आपको ये देखें लोग नहा रहे हैं। हाँ भाई आके आके दिखाएं जरा, लोग नहा रहे हैं माशाल्लाह से। यहाँ पे लोग पिकनिक मनाने भी आए हुए हैं माशाल्लाह से। यहाँ पे यहाँ पिकनिक बनाई जा रही है भाई, कोल्ड ड्रिंक शोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं। इनको भी दिखाएं, पिकनिक शिकनिक बनाने आए हुए हैं ये। और आगे भी आहिस्ता आहिस्ता चलते हैं। आए, जैसे जैसे हम करीब जाते जाएंगे नज़ारे VIP होते जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे 2-3 जगहें हैं बड़ी गहरी, आप आराम से आके स्विमिंग भी कर सकते हैं। आगे देखें स्विमिंग हो रही है, लोग एंजॉय कर रहे हैं। हाँ भाई पानी कैसा ठंडा है, मजे का पानी है। इधर ये देखें भाई लोग नहा रहे हैं यहाँ पे। जाहिर सी बात trarkhel के अंदर आप आए और इस तरह एंजॉय ना करें तो मज़ा ही नहीं आएगा। जी फ्रेंड्स, यहाँ पे देखें यहाँ माशाल्लाह सिटिंग का अरेंजमेंट भी है और यहाँ जो लोग आए हैं पिकनिक मनाने के लिए तो बड़ा ज़बरदस्त सा माहौल है यहाँ का। इन पहाड़ियों के बीच में यहाँ पे माशाल्लाह से रिफ्रेशमेंट का भी इंतज़ाम है। यहाँ पे खाने पीने की चीज़ें भी हैं और कोल्ड ड्रिंक्स भी हैं, सब चीज़ें माशाल्लाह अवेलेबल हैं। तो जो लोग भी trarkhel waterfall आएँ तो उनके लिए रिफ्रेशमेंट का सामान बिल्कुल है। तो आएँ यहाँ पे एंजॉय करें और हसीन नज़ारों से फ़ायदा उठाएं। आजा।
ये देखें भाई, लोग नहा रहे हैं यहाँ पे। जाहिर सी बात, trarkhel के अंदर आप आएँ और इस तरह एंजॉय ना करें तो मज़ा ही नहीं आएगा। आजा
उस पहाड़ी को भी लें।
जी फ्रेंड्स, trarkhel waterfall आपको कैसा लगा, यहाँ के हसीन नज़ारे कैसे लगे आपको? और यहाँ पे आप बिल्कुल आए, एंजॉय करें, स्विमिंग करें, ठंडा यख पानी है, कश्मीर के नज़ारे एंजॉय करें। और उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देगा और हमारे चैनल Shahzaib Hassan Entertainment को सब्सक्राइब भी लाजमी कर देगा। हमारा फेसबुक पेज भी है Shahzaib Hassan blog के नाम से, उसको भी फॉलो करें। इस ब्लॉग से नहीं ज़्यादा अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। ढेर सारा प्यार। अल्लाह हाफिज़।